Hello everyone, तो आज हम इस वीडियो के द्वारा गुजरात बोर्ड का हिंदी जो कि क्लास टेंथ का है, इसके चैप्टर नंबर थ्री सवैये जिसको लिखा है रसखान जी ने, इसके पार्ट वन को हमने इससे पहले पढ़ा है। इसके कुछ पद बाकी थे, ये हम लोग इस वीडियो में पढ़ेंगे। सवैये जिसको लिखा था रसखान जी ने, और रसखान जी के हृदय में श्री कृष्ण के प्रति जो श्रद्धा की भावना है ये भी यहाँ हमें देखने को मिलता है। तो आइए इसे हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है इसमें, या लकुटी अरु कामरिया पर राज तिहुपुर को तजी डारो, आठो सिद्धि नवो निधि को सुख नंद की धेनु चराए बिसारो। रसखान कबो इन आखिन सो ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारो, कोटि कहो कलदौत के धाम करिल के कुंजन ऊपर वारो। यहाँ पे लिखा है लकुटी, लकुटी जिसका मतलब होता है छोटी लाठी। अरु, अरु का मतलब होता है और। कामरिया, कामरिया अर्थात कमली भी कह सकते हैं, छोटा कंबल। राज तिहु, राज यानी राज्य, जो राजपाट है वो। तिहुपुर तीनों लोक, जैसे आकाश, पाताल, मृत्यु होता है उस तरीके से। तजी डारो, डारो यानी छोड़ दूंगी, ये सारी चीज़ें छोड़ दूंगी। आठों सिद्धि, आठ सिद्धि, योग द्वारा प्राप्त होने वाली आठ सिद्धियां होती हैं, जैसे अणिमा, लघिमा, प्राप्ति, प्राकाम्य, महिमा, ईशित्व, वशित्व और कामावशायत। तो कामावशायिता ये आठ सिद्धियां होती हैं। नौ निधि, कुबेर के नौ खजाने, जैसे पद्म, महापद्म, शंख, मकर, कक्षप, मुकुंद, कुंद, नील और खर्व, ये नौ निधियां हैं। निधि यानी खजाने। नेक्स्ट यहाँ लिखा है आठहूँ, आठहूँ यानी आठ। चराए, चराए यानी चरा कर। बिसारो, बिसारो का मतलब है भुला दूं। कबो यानी कब या कभी। ब्रज जिसका मतलब होता है व्रज। तड़ाग, तड़ाग का मतलब होता है तालाब या सरोवर। निहारो मतलब देखना, निहारना।
कोटि कहो कलधौत, कोटि कहो मतलब करोड़ों, कलधौत के धाम यानी सोने के जो राजमहल है, और करिल, करिल यानी कंटीला पौधा जो होता है जिसमें पत्ते नहीं होते हैं। तो यहाँ क्या कह रहे हैं कि कवि रसखान कहते हैं कि यदि मुझे यानी श्री कृष्ण की वह लाठी और कमली यानी कंबल पाने का अवसर मिले जिन्हें लेकर श्री कृष्ण गाय चराने जाया करते थे, तो उनके लिए मैं आकाश, पाताल और मृत्यु लोक तीनों लोकों का राज्य भी त्याग दूं। वे कहते हैं कि यदि मुझे नंद की गायों को वन में ले जाकर चराने का सौभाग्य मिले तो उसके बदले मैं अमूल्य आठों सिद्धियों और नौ निधियों से प्राप्त होने वाले सुख को भी भुला दूं। वे कहते हैं कि यदि मुझे कभी अपनी आंखों से व्रज के वन, वहाँ के बाग बबी बगीचों और सरोवरों को देखने का अवसर मिले तो मैं वहाँ उगने वाली कंटीली झाड़ियों के झुरमुटों को पसंद करूँगा और उन पर सोने के करोड़ों महलों को निछावर करने को तैयार हूँ। तो यहाँ पे क्या कहना चाहते हैं रसखान जी कि यदि मुझे श्री कृष्ण की वो लाठी और कंबल पाने का अवसर मिले, अगर मुझे वो प्राप्त हो और जिन्हें लेकर वो गाय चराने के लिए जाते थे, अगर मुझे ये चीज़ें मिल जाएं तो मैं तीनों लोक, आकाश, पाताल, मृत्यु, तीनों लोक का राजपाट त्याग दूंगा। और वे कहते हैं कि मुझे नंद की गायों को वन में ले जाकर चराने का अगर सुख मिलता है, सौभाग्य मिलता है, तो उसके बदले में अगर मुझे आठ आठों सिद्धियों प्राप्त क्यों ना हो, नौ निधियां प्राप्त क्यों ना हो, मैं हर चीज़ को भुला दूंगा। यदि मुझे अपनी आंखों से व्रज के वन में, वहाँ के बाग बगीचों में, सरोवरों को देखने का मौका मिले तो मैं वहाँ उगने वाली जो झाड़ियाँ हैं, कंटीली झाड़ियाँ, कांटेदार झाड़ियाँ हैं, उनको भी पसंद करूँगा और उनके बदले भले करोड़ों के सोने के महलों को भी मैं छोड़ दूंगा। इतना वो कृष्ण के लिए व्याकुल है। नेक्स्ट है, जा दिन ते वह नंद को छोरो, या बन धेनु चराई गयो है, मोहिनी ताननी गोधन गाई के, बेनु बजाए रिझाई गयो है। ताही घरी कछु टोना सो कै, रसखान हिये में समाई गयो है, को न काहू की कानी करे, सिगरो ब्रज बीर बिकाई गयो है। इसमें कहा गया है कि वारो यानी निछावर कर देना, जा दिन मतलब जिस दिन, छोरो यानी लड़का, किसका? नंद का, या यानी इस, वन यानी वन में, मोहिनी यानी मोह लेने वाला, कौन? ताननी, ताननी यानी तान, किसका तान? जब वो बांसुरी बजाते हैं, बेनू यानी मुरली, जब वो बांसुरी बजाते हैं तो उनकी जो ध्वनि है, उनकी जो आवाज़ है, उससे वो सबको रिझा देते हैं, मोहित कर देते हैं। ताही यानी उसी घड़ी, घड़ी यानी घड़ी, उसी समय वो सो करे, सो कहे मतलब सा करके, हिये यानी हृदय को क्या करते हैं, समाई गए है मतलब प्रवेश कर गया है ये सारी चीज़ें हृदय में। को न काहू की कानी करे, को न यानी कोई भी, किसी की भी, कानी यानी परवाह नहीं। सिगरो ब्रज बीर बिकाई गयो है, सिगरो यानी समस्त ब्रज सब बिक गए हैं। तो यहाँ रसखान जी कहते हैं कि जिस समय से नंद जी का छोरा यानी बेटा श्री कृष्ण इस वन में गायों को चरा कर गया है और मुरली की मनमोहक तान से यहाँ की गायों को रिझा गया है, तभी से वह लोगों पर कुछ ऐसा जादू टोना सा कर गया है कि जन जन के हृदय में घर कर गया है। तब से ब्रज में ऐसी हालत हो गई है कि कोई किसी की परवाह ही नहीं करता। लगता है जैसे सारे ब्रजवासी नंद जी के छोरे पर निछावर हो गए हैं। यहाँ पे क्या कहा गया है कि रसखान जी ये कहते हैं कि जब से वन में श्री कृष्ण बांसुरी बजा कर गए हैं, मुरली बजा कर गए हैं नंद जी का छोरा श्री कृष्ण, तब से गायों को उसने अपने मुरली की तान से रिझा गए, उनको मोहित कर दिया है। और वह ऐसा लगता है देख कर कि उन्होंने कोई जादू टोना सा कर दिया है, जिससे सारे लोग के मन में श्री कृष्ण बस गए हैं। और तभी से पूरे व्रज की ऐसी हालत हो गई है कि लगता है कि कोई किसी की परवाह ही नहीं करता। और सारे जितने भी ब्रजवासी हैं वो नंद जी के बेटे श्री कृष्ण पर पूरी तरीके से निछावर हो चुके हैं, अपने आप को समर्पित कर दिया है। नेक्स्ट है, मोर पखा सिर ऊपर राखी हूँ, गुंज की माल गरे पहरूंगी, ओढ़ी पीताम्बर लै लकुटी बन, गोधन ग्वारिन संग फिरूंगी। भावतो वो ही मेरो रसखानी, सो तेरे कहे सब स्वांग करूंगी, स्वांग भरूंगी, पै मुरली मुरलीधर की अधरान धरी अधरान धरूंगी। जिसमें गुंज, गुंज यानी घुंघची की माला, एक प्रकार के बेल के लाल रंग रंग के बीज होते हैं, उसी की माला। माल यानी माला, गरे यानी गले में पहनूंगी, पहरूंगी मतलब पहनूंगी। भाव तो यानी जो मुझे पसंद आता है। कौन? श्री कृष्ण। वो ही यानी वही, मेरो यानी मेरे, स्वांग भरूंगी मतलब रूप धरूंगी, नकल करूंगी। पै लेकिन, अधरान यानी होठों पर, धरी यानी रखा है, अधरा यानी होठों पर, धरूंगी मतलब रखूंगी। क्या करूंगी कि श्री कृष्ण के लिए रसखान जी कहते हैं कि श्री कृष्ण के प्रति गोपियों के प्रेम का वर्णन करते हुए कहते हैं कि गोपियां श्री कृष्ण के लिए वह स्वारा स्वांग करने के लिए तैयार हैं, जो कुछ करना उसके उनके कृष्ण को प्रिय लगता है वो सारी चीज़ें करेंगे जो श्री कृष्ण करते हैं। गोपियां कहती हैं कि वे श्री कृष्ण की तरह अपने सिर के ऊपर मोर पंख, मोर के पंख धारण करेंगी। वे गले में लाल रंग के गूंजों की घुंघची की माला धारण करेंगी। वे श्री कृष्ण का वेश धारण कर पीले रंग के वस्त्र ओढ़कर और अपने हाथ में गायों को चराने के लिए लाठी लेकर गायों और ग्वालों के साथ साथ वन में भटकेंगी। वे कहती हैं कि वे अपने कृष्ण के लिए वे उनके सारे रूप धारण करेंगी, अर्थात स्वांग भरेंगी जो उन्हें अच्छा लगता है, पर वे एक स्वांग कभी नहीं करेंगी। वो क्या है जो श्री कृष्ण की ने किया था? वह यह कि वे कृष्ण की तरह मुरली नहीं बजाएंगी। वे कहती हैं कि जिस मुरली को श्री कृष्ण ने अपने होठों पर रखकर बजाया था, उस मुरली को हम अपने होठों पर कदापि नहीं रखेंगे, क्योंकि इससे वह झूठी हो जाएगी और वे अपने आराध्य के साथ ऐसा व्यवहार कदापि नहीं करना चाहती। तो कृष्ण जो जो करते हैं वो वो गोपियां भी करना चाहती हैं, जैसे लाठी लेकर वन में गायों को चराने जाना, कृष्ण की तरह घुंघची की माला पहनना, पीले रंग का वस्त्र ओढ़कर हाथों में लाठी लेकर गायों को चराने जाना, वन में भटकना, कृष्ण की तरह रूप धारण करना, जितना कुछ कृष्ण करते हैं वो हर एक काम करेंगे, लेकिन कृष्ण जैसे मुरली को अपने होठों पर रखकर बजाते हैं उस तरीके से नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि कृष्ण ने उसे अपने होठों पर रखकर बजाया है बांसुरी को, मुरली को, तो ये काम वो कभी भी नहीं करेंगी, क्योंकि इससे वो मुरली जो है वो झूठी हो जाएगी। झूठी होने के बाद वे अपने कृष्ण के साथ, अपने आराध्य के साथ ऐसा व्यवहार नहीं करना चाहती है। इसीलिए वो वो हर एक काम करेगी जो कृष्ण करते हैं, लेकिन मुरली को अपने होठों पर नहीं रखेंगी। तो इसी प्रकार से ये चैप्टर समाप्त होता है। इसके क्वेश्चन आंसर इसके नेक्स्ट वीडियो में हम लोग करेंगे। तो उम्मीद है आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, comment करना ना भूलें। Thank you.